हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका guruvidhya में और आज हम पढ़ रहे हैं जनरल नॉलेज क्वेश्चंस की Politics Series. तो इसमें हम राजनीति से संबंधित क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। भारत के विभाजन के बाद संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो कितनी थी भारत के विभाजन के बाद? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, 280, 299, 289 या फिर 552। हमारा आंसर क्या है? बी, 299। जो विभाजन हुआ था जो भारत पाकिस्तान का, उसके बाद कितनी थी संख्या संविधान में, संविधान सभा में सदस्यों की? 299। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हों तो उस स्थिति में कार्यभार कौन ग्रहण करेगा? इसका मतलब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों ही अगर बाहर हैं तो किसके ऊपर जाएगा कार्यभार? अब बस चार ऑप्शन हैं, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश या फिर अटॉर्नी जनरल। हमारा आंसर क्या है? सी, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पास जाएगा ये, ठीक है, चीफ जस्टिस के पास सुप्रीम कोर्ट के। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से लोक लेखा समिति में कितने सदस्य हैं? तो कितने सदस्य हैं? हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, 20, 22, 28 या फिर 30। हमारा आंसर क्या है? बी, 22। जो लोक लेखा समिति है उसमें 22 सदस्य हैं, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम। किसी विधानसभा में कोई धन विधेयक किसी की अनुमति के बिना नहीं प्रस्तुत, प्रस्तुत किया जा सकता है। तो किस बिना किसी, जो किसके बिना अनुमति के प्रस्तुत किया जा सकता है, यानी कि कौन सा आदमी है जिसके बिना, जिसकी अनुमति के बिना ये प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यपाल या फिर मुख्यमंत्री। हमारा आंसर क्या है? सी, राज्यपाल। राज्यपाल की अनुमति के बिना कोई भी धन विधेयक प्रस्ताव प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, ठीक है, इसकी अनुमति के बिना राज्यपाल की। आगे चलते हैं अब हम। निम्न में से मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? तो कौन सक्षम है? बस चार ऑप्शन है, राष्ट्रपति, लोकसभा, सर्वोच्च न्यायालय या फिर संसद। हमारा आंसर क्या है? संसद। संसद जो है वो संशोधन कर सकता है, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम। संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है, क्या है भारत? हमारे पास चार ऑप्शन है, राज्यों का समूह, राज्यों का फेडरेशन, राज्यों का संघ या फिर राज्यों का कन्फेडरेशन। हमारा आंसर क्या है? सी, राज्यों का संघ। जो प्रथम अनुच्छेद है उसके अनुसार राज्यों का संघ है भारत, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? तो किस सदन में लाया जाता है? यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, किसी भी सदन में, लोकसभा में, राज्यसभा में या फिर इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर क्या है?
बी, लोकसभा में। लोकसभा में लाया जाता है ये प्रस्ताव, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कैबिनेट समिति का क्या अर्थ है? तो क्या अर्थ है कैबिनेट समिति का? हमारे पास चार ऑप्शन है। एक संवैधानिक संस्था, एक अतिरिक्त संवैधानिक संस्था, एक न्यायिक संस्था या फिर एक अर्ध न्यायिक संस्था। हमारा आंसर क्या है? एक अतिरिक्त संवैधानिक संस्था। जो कैबिनेट समिति होती है वो एक अतिरिक्त संवैधानिक संस्था होती है, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की ओर की कोई विशेषता नहीं है? यानी कि बाकी विशेषताएं हैं, खाली एक विशेषता नहीं है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। एकीकृत न्यायपालिका, दोहरी नागरिकता, आपातकालीन प्रावधान या फिर मौलिक कर्तव्यों। तो हमारा आंसर क्या है? बी, दोहरी नागरिकता। जो एकीकृत न्यायपालिका है, आपातकालीन प्रावधान और मौलिक कर्तव्य, ये चार, ये तीनों तो क्या है, इसके भारत के संविधान की विशेषताएं हैं। लेकिन जो दोहरी नागरिकता है वो क्या नहीं है, ठीक है, वो विशेषता नहीं है, दोहरी नागरिकता नहीं है भारत के संविधान में। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक। आगे चलते हैं अब हम। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को निकालने के लिए कौन जिम्मेदार है? तो कौन जिम्मेदार है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। राज्यपाल, राष्ट्रपति, यूपीएससी के अध्यक्ष या फिर इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर क्या है? बी, राष्ट्रपति। तो लोकसभा सेवा आयोग के सदस्यों को निकालने का कौन है जिम्मेदार? राष्ट्रपति है, ठीक है। राज्य विधानसभा द्वारा पारित एक साधारण विधेयक अधिकतम अवधि के लिए विधान परिषद द्वारा विलंबित हो सकता है। तो कितनी अवधि के लिए हो सकता है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। एक महीना, छः महीना, तीन महीना या फिर चार महीना। हमारा आंसर क्या है? डी, चार महीना, ठीक है, चार महीने के लिए। आगे चलते हैं अब हम। सामूहिक जिम्मेदारी से मंत्री परिषद सामूहिक रूप से जिम्मेदार है। हमारे पास चार ऑप्शन है इसके लिए। संसद, लोकसभा, राज्यसभा या फिर राष्ट्रपति। हमारा आंसर क्या है? बी, लोकसभा। जो बी लोकसभा जो है वो सामूहिक रूप से जिम्मेदार है, ठीक है, लोकसभा। आगे चलते हैं अब हम। निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति थे, जो बिल्कुल भी निर्विरोध चुने गए थे, जिनके लिए कोई विरोध नहीं हुआ था, वो ऐसे कौन से राष्ट्रपति थे? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। राजेंद्र प्रसाद, ज्ञानी जैल सिंह, नीलम संजीव रेड्डी या फिर एपीजे अब्दुल कलाम। हमारा आंसर क्या है? सी, नीलम संजीव रेड्डी। ये निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे, चुने गई थी, ठीक है।
आगे चलते हैं अब हम। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार के लिए कितना समय मिलता है? तो कितना समय मिलता है चुनाव प्रचार के लिए? यहाँ पास चार ऑप्शन हैं, एक माह, दो सप्ताह, पंद्रह दिन या फिर इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर क्या है? बी, दो सप्ताह। दो सप्ताह मिलते हैं किस लिए? चुनाव प्रचार के लिए उनको। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कौन सी एक वह मूल आधारिका है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ? तो ऐसी कौन सी मूल आधारिका है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। भारत शासन अधिनियम 1935, अमेरिका का संविधान, फ्रांस का संविधान या फिर ब्रिटिश संविधान। हमारा आंसर क्या है? ए, भारत शासन अधिनियम 1935। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? तो किस भाग में किया गया है? यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, तृतीय भाग में, द्वितीय भाग में, चतुर्थ भाग में या फिर सातवें भाग में। हमारा आंसर क्या है? सी, चतुर्थ भाग में। चतुर्थ भाग में किया गया है। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो कौन होता है लोक लेखा समिति का अध्यक्ष? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा सभा सभापति, विपक्षी दल का नेता या फिर लोकसभा उपाध्यक्ष। हमारा आंसर क्या है? सी, विपक्षी दल का नेता। जो विपक्षी दल का नेता होता है वो लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। लैटिन में कौन से रिट का मतलब है कि हम आज्ञा देते हैं? तो जो लैटिन में रिट होती है उनमें कौन से का मतलब क्या होता है कि हम आज्ञा देते हैं? यहाँ पर चार ऑप्शन है, उत्प्रेक्षण लेख, परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण या फिर अधिकार प्रक्षा प्रच्छा। हमारा आंसर क्या है? बी, परमादेश। इसका मतलब क्या होता है? हम आज्ञा देते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने के लिए किसी भी सदन में कम से कम कितने दिन पहले लिखित सूचना दी जाती है? तो कितने दिन पहले दी जाती है लिखित सूचना? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, सात, चौदह, तीस या फिर साठ। हमारा आंसर क्या है? बी, चौदह। चौदह दिन पहले आपको ये सूचना देनी होती है, ठीक है, लिखित में। आगे चलते हैं अब हम। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, संसद में, इसका आंसर भी आ गया इसी में, संसद में निर्णायक मत किसके पास होता है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, सभापति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर क्या है? ए, सभापति। ठीक है, जो संसद में निर्णायक मत किसका होता है? सभापति का। ठीक, तो इसी के साथ हमारे इस वीडियो के बीस क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। उम्मीद है कि आपने कुछ नया सीखा होगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।